नमस्कार दोस्तों, स्वागत है अपनी YouTube channel top trending GK में। दोस्तों इस वीडियो में देखने वाले हैं SSC GD exam 30 जनवरी प्रथम पारी का एग्जाम खत्म हो चुका है। तो इस शिफ्ट में पूछे गए जीके के सवाल का बेहतरीन एनालिसिस एक्स्ट्रा फैक्ट सहित कवर करेंगे, तो वीडियो के एंड तक आपको ज़रूर बने रहना है। pdf file के लिए टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना है, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। जो न्यू कैंडिडेट हैं, पहली बार चैनल पर वीडियो देख रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन हिट कर देना। देखते हैं आपके सामने पहला सवाल, साइंस का सवाल है। माइटोकॉन्ड्रिया है जो कोशिका का अंग है, ये कितने स्तरीय कोशिका झिल्ली? माइटोकॉन्ड्रिया में डबल लेयर होती है, दोहरी कोशिका झिल्ली होती है। अब डबल मेम्ब्रेन है कोशिका झिल्ली वाले कौन से कोशिकांग हैं? तो उसमें आपके माइटोकॉन्ड्रिया तीन कोशिकांग हैं जिनकी जो कोशिका झिल्ली है वो डबल कोशिका झिल्ली होती है, जिसमें माइटोकॉन्ड्रिया आ जाता है, क्लोरोप्लास्ट आ जाता है और केंद्रक आ जाता है। ध्यान रखना, आपको पूछ ले बिना कोशिका झिल्ली वाला कोशिकांग कौन सा है, तो वो राइबोसोम है। एवं कोशिका भित्ति है, कोशिका भित्ति भी एक कोशिकांग है, तो भित्ति में भित्ति होगी, झिल्ली नहीं होगी, तो कोशिका भित्ति में भी एक तरीके से कोशिका झिल्ली नहीं होती है, जो कि पादप कोशिकाओं में कोशिका भित्ति पाई जाती है। तारकाय है, सेंट्रोसोम है, वो केवल जंतु कोशिका में पाया जाता है, ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट फैक्ट है। और इनके अलग अलग क्या नाम रहते हैं, जैसे राइबोसोम को प्रोटीन की फैक्ट्री कहा जाता है, माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिका का शक्ति हाउस कहा जाता है, आपका जो गोल्जी काय है उनको कोशिका का यातायात प्रबंधक बोला जाता है। काफ़ी बार पूछा जाता है गोल्जी काय से कौन सा कोशिकांग बन जाता है, तो वो लाइसोसोम बन जाता है। लाइसोसोम जो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है, जो एंजाइम रहता है ना लाइसोसोम में, पाचन का एंजाइम, वो ईआर से ही बनते हैं, उसमें भी आरईआर से। बाकी जितने भी कोशिकांग हैं, लाइसोसोम हो जाएगा, रसधानी हो जाएगी, गोल्जिकाय हो जाएगा, ये सभी सिंगल लेयर वाले कोशिकांग हैं, सिंगल कोशिका झिल्ली वाले। आगे बढ़े उससे पहले टेक्स्ट बुक की एक और बेहतरीन सेल जो मंथ एंड सेल है, जो सबसे लोवेस्ट प्राइस की और सबसे अधिकतम वैलिडिटी की ये सेल है। न्यू कैंडिडेट जो S S L S S C M T S exam की अभी तैयारी कर रहे हैं, तो लेटेस्ट पैटर्न पर आधारित यहाँ पर मॉक टेस्ट है वो ऐड कर दिए गए हैं। और अभी आप TTG के कूपन कोड यूज़ करेंगे तो मैक्सिमम डिस्काउंट लेते हुए इस डील को 269 में ग्रैब कर सकते हो। इसमें आपको एक की बजाय एक मंथ, एक साल और यानी दो साल की वैलिडिटी मिल रही है। और एक लक्की विनर जो 28 से 31 जनवरी के मध्य ये सेल परचेज करेगा उनको स्मार्टफोन जीतने का भी मौका है, प्रत्येक घंटा एक स्मार्टफोन। और यहाँ पर एक फरवरी के बाद में इसकी प्राइस बढ़ने वाली है, तो समय रहते न्यू कैंडिडेट हैं जो अभी तक मॉक टेस्ट सीरीज़ नहीं लगा रहे हैं, एग्जाम में टाइम मैनेजमेंट के कारण आपके सवाल मिस हो सकते हैं। एग्जाम से पहले जितने आप एग्जाम देंगे कम से कम एटलीस्ट वीकली तो एक दो, और उसका एनालिसिस करो। एग्जाम देना इंपॉर्टेंट नहीं है, उसका एनालिसिस करो, आपने क्या क्या गलतियाँ किया, नेक्स्ट टाइम वो गलतियाँ मत करो, नेक्स्ट टाइम उस टॉपिक से आपके सवाल मिस ना हो। ये सभी एनालिसिस के तौर पर आप रैंक हासिल कर सकते हो, सिलेक्शन ही नहीं, बेहतरीन रैंक, टॉपर रैंक की यही स्ट्रेटजी रहती है। तो ज़रूर इसको फॉलो कीजिएगा। न्यू कैंडिडेट ज्वाइन कर सकते हो TTG के कूपन कोड के साथ में। सारे एग्जाम्स के मॉक टेस्ट, ऐसा नहीं आप एसएससी, बैंकिंग, डिफेंस जो चाहे एग्जाम्स के मॉक टेस्ट यहाँ पर लगा सकते हो। एग्जाम ओरिएंटेड डैशबोर्ड और पैटर्न रहता है।
अगला सवाल है 2011 की जनगणना कितने चरणों में पूर्ण हुई थी? दो चरण हैं, जिसमें एक तो हाउसिंग जनगणना हुई थी अप्रैल से सितंबर 2010 के मध्य, एक हुई थी आपकी जनसंख्या की गणना 9 से 28 फरवरी 2011 के मध्य। ग्यारहवीं जनगणना कौन सी जनगणना थी? तो आप कहेंगे पंद्रहवीं जनगणना थी। जनगणना से काफ़ी सवाल आ रहे हैं, तो उसकी शुरुआत कब हो गई थी? 1872 में लॉर्ड मेयो के काल में, ठीक है। नियमित जनगणना हुई थी 1881 में, उस समय कौन था? रिपन। और जनगणना आयुक्त उस समय कुछ प्लाडेन करके नाम था। अभी जैसे विवेक जोशी है ना जनगणना आयुक्त, जो कि अभी वर्तमान की 2021 वाली जनगणना है ना, जो सोलहवीं जनगणना 21 वाली, उनके विवेक जोशी हैं। और पंद्रहवीं के जो 2011 में हुई उनके चंद्रामौली थे। अब जनगणना है ये प्रति 10 वर्ष में होती है, जो कि पंद्रहवीं जनगणना 2011 में उसमें टोटल 29 सवाल थे। अब की बार 2021 में जो सोलहवीं जनगणना उसमें 31 सवाल हैं। सम्राट अशोक की मृत्यु कब हुई? अब अशोक की मृत्यु हुई थी जब उनका शासनकाल है मृत्यु में ही खत्म हो गया, यानी अशोक का शासनकाल 268 से 232 तक रहा है, तो 232 ईसा पूर्व उनकी मृत्यु हो गई। तो इनका जन्म कब हुआ था? जन्म हुआ था 304 बीसी में, मृत्यु हो गई थी 232 बीसी में। अब आप काफ़ी कैंडिडेट कहेंगे कि जन्म से पहले मृत्यु कैसे हो रही, तो ये दोस्तों बिफोर क्रिश्चियन एरा है, यानी BCE है, जिसमें उल्टा चलता था उस, यानी 304 में जन्म हुआ तो उसका एक ईयर्स होगा ना, उसे कहेंगे आप 303 कहेंगे, फिर 302, 301, इस प्रकार 232 बीसी में उनकी पाटलिपुत्र में मृत्यु हो गई थी। और शासनकाल में भी आप देखेंगे 268 में उन्होंने शुरुआत किया और 232 में खत्म हो गया। ये तीसरे मौर्य शासक थे, यानी बिंदुसार के पिता से, उनसे पहले बिंदुसार। बारबोन स्टेडियम कहाँ पर है? तो ब्राबोर्न स्टेडियम है ये मुंबई में है, और इससे पहले एम चिन्नास्वामी का पूछा हुआ वो बेंगलुरु में है। नरेंद्र मोदी स्टेडियम अहमदाबाद में है। साल्ट लेक स्टेडियम कहाँ पर है? कोलकाता में है। तो प्रमुख स्टेडियम आप देख सकते हो। ईडन गार्डन भी कोलकाता में है। Shaheed Veer Narayan Singh international cricket stadium Raipur में। राजीव गांधी इंटरनेशनल स्टेडियम हैदराबाद में। डीवाई पाटिल स्टेडियम ये भी मुंबई में, डीवाई पाटिल है, वानखेड़े हैं, और आपको जो बारबोन पूछा है ये सभी मुंबई में है। बाराबाती स्टेडियम ध्यान रखना कटक में है। अरुण जेटली स्टेडियम दिल्ली में है। भूपेन हजारिका क्रिकेट स्टेडियम गुवाहाटी में। बरकतुल्ला खान है जोधपुर में। CB Patel international cricket stadium Surat में है। बिरसा मुंडा ध्यान रखना रांची में है। एथलेटिक स्टेडियम है Wankhede Mumbai. Green Park stadium Kanpur. Holkar cricket stadium Indore. Mahatma Gandhi stadium है सालेम तमिलनाडु। और राजीव गांधी के दो स्टेडियम है, पहले बताया, अभी यहाँ पर एक देहरादून में भी है। सवाई मानसिंह स्टेडियम जयपुर। मोहन बगान ग्राउंड है ऑलरेडी आ चुका कोलकाता में है। ईस्ट बंगाल ग्राउंड भी कोलकाता में है। चंद्रशेखर नायर स्टेडियम है ये तिरुवनंतपुरम में है। गुरु गोविंद सिंह स्टेडियम आपको पूछता आप कहेंगे जालंधर में।
सतिंदर मोहन देव स्टेडियम सिलचर असम में है, अंबेडकर स्टेडियम दिल्ली में है, बीजू पटनायक इंपॉर्टेंट है ये दोस्तों भुवनेश्वर में है बीजू पटनायक, और रविशंकर शुक्ला स्टेडियम जबलपुर में है, बिरसा मुंडा है रांची में। नेक्स्ट यहाँ पर उनचास में चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, भारत के मुख्य न्यायाधीश उनचास में कौन थे? उदय उमेश ललित थे, अगस्त से नवंबर के मध्य रहे 2022 में। यू यू ललित आप कहते हो, उनचास में ये चीफ जस्टिस थे। वर्तमान में पचासवें मुख्य न्यायाधीश श्री धनंजय वाई चंद्रचूड़ है। कौन है? धनंजय वाई चंद्रचूड़ है, जो कि 9 नवंबर 2022 से ये पचासवें मुख्य न्यायाधीश बने हैं। नीति आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? तो प्रधानमंत्री नीति आयोग के अध्यक्ष हैं वो वर्तमान में प्रधानमंत्री मोदी जी, नरेंद्र मोदी इनके अध्यक्ष हैं। इसके अलावा वर्तमान में प्रधानमंत्री जी के पास में कौन से मंत्रालय हैं? तो कार्मिक मंत्रालय, लोक शिकायत और पेंशन मंत्रालय, अंतरिक्ष विभाग, परमाणु ऊर्जा विभाग, ये सभी इनके अधीन है। नीति आयोग के प्रथम अध्यक्ष आपको पूछ रहे तो वो थे नरेंद्र मोदी थे, क्योंकि 2015 में इसके हाई फॉर्मेशन हुआ। इससे पहले योजना आयोग था, तो योजना आयोग जब खत्म हो गया था 13 अगस्त 2014 को, इसके स्थान पर नीति आयोग का गठन 1 जनवरी 2015 को हुआ। आपको पूछ रहे प्रथम उपाध्यक्ष कौन थे नीति आयोग के, तो वो अरविंद पनगड़िया थे। ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पर नीति आयोग से पहले जो योजना आयोग था ना, तो योजना आयोग की स्थापना हुई थी 15 मार्च 1950 को, और योजना आयोग फर्स्ट जो उप अध्यक्ष उपाध्यक्ष थे, डिप्टी चेयरमैन थे, वो कौन थे? प्लानिंग कमीशन के योजना आयोग के प्रथम उपाध्यक्ष थे गुलजारी लाल नंदा। अंतिम डिप्टी चेयरमैन थे मोंटेक सिंह अहलूवालिया। नीति आयोग जो गठन हुआ, नीति का मतलब क्या है? National institution for transforming India. वर्तमान में नीति आयोग के जैसे अध्यक्ष का, चेयरमैन का तो हो गया नरेंद्र मोदी, लेकिन उपाध्यक्ष वाइस चेयरमैन कौन है? तो ये सुमन बर, याद रखना, सुमन ब्रे वर्तमान में उपाध्यक्ष हैं। और चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर जो सीईओ है वो कौन है? परमेश्वरन अय्यर हैं। ये दोनों इंपॉर्टेंट हैं। वाइस चेयरमैन सुमन अय्यर हैं, सीईओ। भारत के सीएजी की कर्तव्य एवं शक्तियां किस आर्टिकल में है? अब सीएजी का जो पद है, उनकी नियुक्ति है, वो आर्टिकल 148 में है। उनकी शपथ है, उनकी सेवा की शर्तें हैं, वो आर्टिकल 148 में है। CAG controller and auditor general. और इनकी जो यहाँ पर शक्तियां पूछा, उनके जो कर्तव्य है, ड्यूटीज़ हैं, वो आर्टिकल एक सौ उनचास में। सीएजी की ड्यूटीज़ एक सौ उनचास में है, उनकी नियुक्ति 148 में, याद रखना। सीएजी का एक एक्ट है, नियंत्रक और महालेखा परीक्षक कर्तव्य शक्तियां सेवा की शर्तों का अधिनियम कौन सा? 1971 का है। सीएजी को बोला जाता है सार्वजनिक क्षेत्र का प्रमुख संरक्षक, पूछ ले तो वो सीएजी ही है। या फिर पूछ ले लेखा परीक्षा और लेखा विभाग का प्रमुख कौन है, वो भी सीएजी। ओडीओपी है जो वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट योजना है। इस योजना की बात करें तो शुरुआत हुई थी उत्तर प्रदेश से, यानी सबसे पहले उत्तर प्रदेश ने ये योजना लेकर आई, तो भारत सरकार को काफ़ी अच्छी योजना लगी, तो भारत सरकार ने, केंद्र सरकार ने इसको अडॉप्ट कर लिया। तो ये योजना उत्तर प्रदेश सरकार की जनवरी 2018 में लॉन्च की गई थी। इसकी सफलता के बाद में केंद्र सरकार द्वारा इसको अपनाया गया पूरे भारत भर में और सभी राज्यों में। अब यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट ओडीओपी के भी करंट अफेयर्स बनते हैं, जैसे दिसंबर 2022 में जो वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट योजना है ना, यानी एक डिस्ट्रिक्ट का एक प्रोडक्ट ले लें और उनका अच्छी तरीके से मार्केटिंग की जाए, उसी प्रोडक्ट के नाम पर वो एक डिस्ट्रिक्ट जाना जाए तो काफ़ी अच्छा रहेगा।
और उस प्रोडक्ट की वैल्यू बढ़ेगी। ये पहल का परिचालन है, वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट है, इसको एक तरीके से मर्ज किया गया है परिचालन करने के लिए डिस्ट्रिक्ट एज एक्सपोर्ट हब के साथ में इसको विलय किया जाता है। ओडीओपी को डीईएच के परिचालन रूप में परिचालन के लिए इसको विलय किया गया है डिस्ट्रिक्ट एज एक्सपर्ट हब। ठीक है, ये पहल जो ओडीओपी है उत्तर प्रदेश सरकार के बाद जो केंद्र सरकार ने इसको अडॉप्ट किया है तो किस मंत्रालय के अधीन है? तो ये खाद्य प्रसंस्करण प्रसंस्करण उद्योग मंत्रालय के अधीन। अब उत्तर प्रदेश का एक जुलाई 2022 का करंट अफेयर्स है कि उत्तर प्रदेश वन डिस्ट्रिक्ट जो वन प्रोडक्ट है इसको open network for digital commerce ONDC platform से जोड़ने वाला देश का पहला राज्य बना था। भरतनाट्यम नर्तक जिन्हें पद्म अवार्ड मिला है, तो नर्तक जिन्हें पद्म अवार्ड मिला आपके लिए इंपॉर्टेंट है, कुछ इंपॉर्टेंट मैं आपको बता देता हूँ। जैसे भरतनाट्यम और कुचिपुड़ी के डांसर है यामिनी कृष्णमूर्ति, इन्हें पद्मश्री मिला था उन्नीस सौ अड़सठ में, पद्म भूषण मिला था दो हज़ार एक में और पद्म विभूषण मिला है दो हज़ार सोलह में। तीनों ही प्रमुख अवार्ड भारत रत्न को छोड़ दूं तो यहाँ पर सेकेंड, थर्ड और फोर्थ हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड देखेंगे, इनको मिल चुका है यामिनी कृष्णमूर्ति को, जो कि भरतनाट्यम और कुचिपुड़ी के डांसर हैं। कब कब मिला है? उन्नीस सौ अड़सठ में पद्मश्री, भूषण दो हज़ार एक में, सोलह में पद्म विभूषण, लेटेस्ट पद्म विभूषण दो हज़ार सोलह में भरतनाट्यम कुचिपुड़ी डांसर यामिनी कृष्णमूर्ति को। भरतनाट्यम के एक और डांसर हैं पद्म सुब्रमण्यम, इन्हें पद्मश्री मिला है उन्नीस सौ इक्यासी में। कब? उन्नीस सौ इक्यासी में पद्मश्री मिला है पद्म सुब्रमण्यम को। पद्म भूषण इन्हें मिला है दो हज़ार तीस में, तीन में भरतनाट्यम में पद्म भूषण दो हज़ार तीन में किन्हें मिला है? पद्म सुब्रमण्यम। कुचिपुड़ी के डांसर हैं जिन्हें लेटेस्ट दो हज़ार बाईस में पद्मश्री दिया गया है, उनका नाम है दोस्तों पद्मजा रेड्डी। गोडम पद्मजा रेड्डी को मिला है पद्मश्री दो हज़ार बाईस में, कुचिपुड़ी की डांसर है पद्मजा रेड्डी कुचिपुड़ी की। अब सोनल मानसिंह का है, एग्जाम में पूछा हुआ जीडी में भी, सबसे युवा प्राप्तकर्ता पद्म विभूषण के पूछ ले, पद्म भूषण के पूछ ले, सबसे युवा प्राप्तकर्ता सोनल मानसिंह ही है, जो भरतनाट्यम और ओडिसी के डांसर हैं। सोनल मानसिंह भरतनाट्यम ओडिसी, इन्हें उन्नीस सौ बानवे में मिला है पद्म भूषण और दो हज़ार तीन में मिला है पद्म विभूषण। राजा और राधा रेड्डी ये कुचिपुड़ी के डांसर, पद्मश्री इन्हें मिल चुका है उन्नीस सौ चौरासी में और पद्म भूषण मिल चुका है दो हज़ार में राधा और राजा रेड्डी को। मिल्खा सिंह को दो हज़ार सोलह में कौन सा अवार्ड मिला? मिल्खा सिंह को दो हज़ार सोलह में बात करें तो भारत गौरव अवार्ड इन्हें मिला था। बाकी पद्मश्री मिल्खा सिंह को मिल चुका है उन्नीस सौ उनसठ में मिल्खा सिंह को पद्मश्री मिला था। भारत गौरव अवार्ड दो हज़ार सोलह में मिल्खा सिंह, जिन्हें फ्लाइंग सिख के नाम से जाना जाता है, ये भारतीय धावक है, ट्रैक और फील्ड स्प्रिंटर है, एथलेटिक्स आप कहेंगे। जून दो हज़ार इक्कीस में इनका डेथ हुआ और इन्होंने बहुत अच्छे अच्छे रिकॉर्ड बनाए, जैसे उन्नीस सौ अट्ठावन में जो कार्डिफ में कॉमनवेल्थ गेम हुए थे उसमें इन्होंने गोल्ड मेडल लेके आए थे, चार सौ चालीस यार्ड्स रनिंग में गोल्ड जीता था उन्नीस सौ अट्ठावन में। बाकी एशियाई खेलों में ये चार मेडल जीत चुके हैं गोल्ड वो भी। नेक्स्ट यहाँ पर भूकंप पृथ्वी की कौन सी पटल में आता है? जो अर्थक्वेक भूकंप है वो पृथ्वी की ऊपरी क्रस्ट पटल में आता है। In which layer the earth do the earthquake originate, कहाँ से होता है? क्रस्ट से होता है। भूकंप क्रस्ट या ऊपरी मेंटल, क्रस्ट के नीचे जो मेंटल है उसके नीचे कोर है, तो ऊपरी मेंटल या फिर क्रस्ट से इसकी शुरुआत हो जाती है, फिर वो पृथ्वी की सतह से लगभग आठ सौ किलोमीटर गहराई तक रहता है।
ईस्ट इंडिया कंपनी भारत कब आई थी? वैसे ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हुई थी इकतीस दिसंबर सोलह सौ को। कब हुई थी? इकतीस दिसंबर सोलह सौ आप कहेंगे ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना। अब भारत आई थी सोलह सौ आठ में, वो भी चौबीस अगस्त को आई थी। कहाँ पर आई थी? सबसे पहले सूरत बंदरगाह पर आई थी, विलियम हॉकिंग के नेतृत्व में आई थी, हेक्टर जहाज वहां पर आया था। ये सभी इंपॉर्टेंट फैक्ट है। सोलह सौ आठ में चौबीस अगस्त को आई थी और कंपनी है ये हो गई एक तरीके से इसकी मृत्यु हो गई थी कंपनी की अठारह सौ चौहत्तर में, यानी समाप्त हो गई थी जब अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद में अठारह सौ चौहत्तर में ये कंपनी एक तरीके से भंग हो गई। मांग और सप्लाई नियंत्रण के लिए उपयुक्त विकल्प, मांग और डिमांड और सप्लाई को नियंत्रण करना है तो आपका स्टॉक है वो कंट्रोल में होना चाहिए, इन्वेंट्री आपकी कंट्रोल में होनी चाहिए। बाकी विकल्प क्या थे वो आप बताना। नेक्स्ट वाला वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान परिषद यानी सी एस I R, वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान परिषद की पहली महिला महानिदेशक कौन बनी? तो एन एन कलाइसेल्वी बनी है सी एस I R. जो सी एस I R है council for science and industrial research है, इसकी प्रथम वुमन डायरेक्टर बनी है, महानिदेशक बनी है, वो कौन बनी है? ये बनी है एन कलाइसेल्वी। और आपको पूछ ले इसका मिलता जुलता नाम है सी एस I R दोस्तों अलग है, काफ़ी कैंडिडेट जब सवाल भेजे तो कुछ भेज रहे हैं आई सी ए आर कुछ भेज रहे हैं, सी एस I R दोनों ही अलग अलग है, ध्यान रखना। आई सी ए आर है Indian council of agricultural research का है, ये साइंस का रिसर्च का है, वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान है, ये कृषि अनुसंधान है। तो कृषि अनुसंधान परिषद के डायरेक्टर वो हिमांशु पाठक है और जो सी एस I R के डायरेक्टर है वो एन कलाइसेल्वी है। अध्यक्ष कौन है कृषि अनुसंधान परिषद के? वो कृषि मंत्री रहते हैं इनके अध्यक्ष जो वर्तमान में कौन है? नरेंद्र सिंह तोमर। नब्बाना या नवना उत्सव संबंधित है। एम टी एस दो हज़ार इक्कीस में, जो दो हज़ार बीस वाला एम टी एस है उसका एग्जाम दो हज़ार इक्कीस में हुआ था, उसमें यही ही सवाल पूछा गया था। हालांकि इसमें राज्य का पूछा है, उसमें पूछा गया था कि जो नबाना है उत्सव वो किस देश से संबंधित है, तो पच-, बांग्लादेश से संबंधित है। बांग्लादेश से है तो आप राज्य कह सकते हो पश्चिम बंगाल हो जाएगा। तो बंगाली फसल महोत्सव है विशेषकर बांग्लादेश से संबंधित है और भारत में भी ये पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा, असम राज्यों में मनाया जाता है। तो नबाना या फिर नवना बांग्लादेश, पश्चिम बंगाल जरूर याद रखिएगा। नेक्स्ट सवाल मौलिक कर्तव्य, मौलिक कर्तव्य से संबंधित सवाल है तो क्या हो सकता है, सारे फैक्ट बता दूं। मौलिक कर्तव्य हैं कब ऐड हुए हैं? उन्नीस सौ छिहत्तर में बयालीसवां संविधान संशोधन मिनी कॉन्स्टिट्यूशन है, इसके तहत सरदार स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पर ऐड किए गए हैं। कहाँ पर ऐड किए गए हैं? ऐसे ही पटके थोड़ी गए हैं, कहीं ना कहीं जोड़े गए हैं संविधान में। तो संविधान का भाग चार, उसमें क, भाग चार क में आर्टिकल इक्यावन क में, आर्टिकल इक्यावन क में ग्यारह मौलिक कर्तव्य वर्तमान में है। शुरुआत में जब ऐड हुए थे तो दस थे, दस मौलिक कर्तव्य। ग्यारहवां कब ऐड हुआ है? ग्यारहवां हुआ दो हज़ार दो में, एट्टी सिक्स छियासीवां संविधान संशोधन दो हज़ार दो में ग्यारहवां ऐड किया गया है। मूल संविधान में दस मौलिक कर्तव्य थे। अब ये मौलिक कर्तव्य थे कौन से, आपको याद रखना, काफी बार पूछा जाता है निम्नलिखित में से कौन सा मौलिक कर्तव्य नहीं है, तो ध्यान रखना। यहाँ पर एक बार की देख लीजिएगा कि भारत के प्रत्येक नागरिक का कर्तव्य होगा कि संविधान का पालन करना है, उनके आदर्श और राष्ट्रीय ध्वज हो गया, राष्ट्रगान है, संस्थाएं हैं, आपको भी उनका आदर करना है। स्वतंत्रता के लिए जो राष्ट्रीय आंदोलन को प्रेरित करने वाले उच्च आदर्श आपके हृदय में रखने हैं।
भारत की प्रभुता, एकता और अखंडता की आपको रक्षा करनी है, देश की रक्षा करनी है, भारत के सभी लोगों में समरसता और भ्रातृत्व की भावना का निर्माण करना है, सामाजिक संस्कृति की गौरवशाली परंपरा का महत्व समझना आपको, प्राकृतिक पर्यावरण की रक्षा करनी है, वैज्ञानिक दृष्टिकोण की भावना रखनी है, सार्वजनिक संपत्ति को आपको सुरक्षित रखना है, व्यक्तिगत एवं सामूहिक गतिविधियों के सभी क्षेत्र में उत्कर्ष की ओर बढ़ने का सतत प्रयास करना है। छह से चौदह वर्ष के बच्चों हेतु प्राथमिक शिक्षा जो ग्यारहवां ऐड किया गया है वो माता पिता का दायित्व रहेगा कि वो छह से चौदह वर्ष के बच्चों को प्राथमिक शिक्षा प्रदान करें। और इसी के आधार पर जो शिक्षा का अधिकार है, राइट टू एजुकेशन है, दो हज़ार नौ वाला एक्ट है जो दो जुलाई दो हज़ार नौ को कैबिनेट में पारित हुआ था और छब्बीस अगस्त दो हज़ार नौ को राष्ट्रपति प्रतिभा पाटिल ने उस पर हस्ताक्षर किए थे। काफ़ी बार पूछा जाता है आर टी ई एक्ट है दो हज़ार नौ वाला देश में लागू कब हुआ है? लागू हुआ था दोस्तों एक अप्रैल दो हज़ार दस को। पूछा जाता है इसमें कितने अध्याय हैं, कितनी धाराएं हैं? सात अध्याय हैं आर टी एक्ट में, धाराएं शायद अड़तीस और बाद में एक और ऐड हुई थी उनतालीस से दो हज़ार बारह में ऐड हुई थी, उनतालीस धाराएं हैं वर्तमान में आर टी एक्ट की। तो ये सभी आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं। एक्स्ट्रा फैक्ट सहित कवर करते हो तो ईजी हो जाता है, एक बार pdf में देख लीजिएगा, एक्स्ट्रा फैक्ट कवर हो जाते हैं और सवाल याद हो जाता है। pdf के लिए टेलीग्राम चैनल आपको डाउन, अ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से ज्वाइन कर ले। और जो न्यू कैंडिडेट हैं अभी तक मॉक टेस्ट सीरीज से नहीं जुड़े हैं, टेक्स्ट बुक की बेहतरीन डील का सबसे lowest price, highest maximum validity, साथ ही साथ मौका स्मार्टफोन जीतने का लिमिटेड टाइम के लिए डील है। एक तारीख से इसकी प्राइस बढ़ रही है। समय रहते टीटीजे के कूपन कोड यूज़ करते हो आप ज्वाइन कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। धन्यवाद।